हैं और इस प्रदर्शनी के जरीए भी आप समझ सकते हैं कि देश विजिश के तमाम जो प्रदर्शक है वो यहाँ पे स्काइकर में बौजूद हैं और आने वाले वर्षों में किस तरह से यूपी की तकदीर सचमच निवेश का ये महाकुम उत्तरप्रदेश जो आज निवेश प्रदेश भी है उत्सव प्रदेश भी है जो बड़े बड़े आयोजनों को सफलता पूर्वक करने के लिए जाना जाता है उत्तर प्रदेश आज अभी भूत है आलहादित है कि आज के इस निवेश के महाकुम्ब में हमें माननिय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोधी जी का सानिध्य और सामिप्य मिलेगा स्क्रीन पर आप देख सकते हैं recording किस तरह से माननी प्रधान मंत्री जी ने प्रदर्शनी का शुभारंब किया और उसका अवलोकन किया और जैसा कि मैंने पहले कहा था कि बड़ी गहनता और सुक्ष्मिता के साथ वो ऐसे अभिनाव प्रधासों का जिसे हमने प्रदर्शनी का नाम दिया है अवलोकन करते हैं क्योंकि जो कुछ किया जा रहा है वहीं से हमारे स्वर्णिम भविश्य का रास्ता निकलता है हमारे अंतर राष्ट्री अतिथी यहाँ पर आए हुए हैं जैसा कि मैंने आपसे बताया था स्विट्जर लैन के ETH AI सेंटर के भी चार लोग यहाँ पर हैं सभी का यह प्रयास है कि उत्तर प्रदेश के विकास के साथ साथ ही विकसित भारत के विकास की गति को भी एक्सलरेट किया जाए और इसलिए इस निवेश के महाकुम्ब का सूत्र वाक्य भी यही है कि हम अपने विकास की गति को बढ़ाएं और बस अब कुछी पलों में माननी प्रदान मंत्री जी का आगमन होगा आज का ये आयोजन कंटेनर से बना ये भव्य और अनूठा सभागार और इतनी बड़ी स्क्रीन और प्रोजेक्टर और एनिमेशन का प्रयोग इस आयोजन को अब इस मरणी ये बना रहा है कंटेनर से बना ये सभागार उत्तर प्रदेश की विकास की गति को प्रतिबिम्बित कर रहा है और स्वता ही हमारे अंदर विकास की गति की तेज रफतार की तरंगों को समवेदनाओं को जगा रहा है कंटेनर से बना ये सभागार इस बात का भी उत्गोश कर रहा है कि हम आधुनिक तम तकनीकों का इस्तेमाल करके अपने को आधुनिक समय की अपेक्षाओं के हिसाब से ढाल करके इतिहास रचने में सक्षम है माननिये प्रधान मंत्री जी का आगमन हो रहा है विराठ स्वप्न और विराठ संकल्प की प्रेरणा देने वाले 140 करोड भारतियों के परिवार के अभिभावत माननिये प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी का आगमन हम हिदय से स्वागत करते हैं अपनी तालियों के प्रणाम आप उन तक पहुँचाएं सुरक्षा, सुशासन, उद्योग, उत्सव और सम्मान यही है नए उत्तर प्रदेश की पहचान देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था उत्तर प्रदेश में कंटेनर से बने इस अदुभुत सवागार में दस लाख करोड से अधिक के निवेश की 14,000 से अधिक की विकास परियोजनाओं के शुभारंब के अफसर पर आयोजित इस निवेश के महाकुंब में हम हिदय से माननिय प्रदान मंत्री जी का स्वागत करते हैं और उन्हें अपने प्रणाम समर्पित करते हैं साथ ही हम माननिय राज्यपाल महोदया माननिय रक्षा मंत्री महोदय माननिय मुख्य मंत्री महोदय और समस्त गणमान अतितियों का भी हार दिक स्वागत करते हैं और अभिनंदन करते हैं